आज के वीडियो में हम देखेंगे कि National Achievement Survey के लिए शाला स्तर पर कौन-कौन से प्रपत्र संधारित किए जाएँगे। जैसे कि हमें पता है कि 12 नवंबर 2021 को पूरे प्रदेश की चयनित संस्थाओं में National Achievement Survey आयोजित होगा। अब चूँकि सर्वे राष्ट्रीय स्तर का है, इसलिए इसमें मॉनिटरिंग भी गहन होगी। इसके लिए दल गठित किए जा चुके हैं, जो कि जन शिक्षा केंद्र स्तर, विकासखंड स्तर, जिला स्तर और राज्य स्तर के इसमें मॉनिटरिंग दल गठित किए गए हैं। अब मॉनिटरिंग दल शाला स्तर पर संधारित किए गए प्रपत्रों के आधार पर ही छात्रों के स्तर की जांच करेंगे। तो आज के वीडियो में हम देखेंगे कि शाला स्तर पर कौन-कौन से प्रपत्र संधारित किए जाएँगे और किन-किन शिक्षकों के द्वारा उक्त प्रपत्रों को संधारित किया जाएगा। इसमें पहला और सबसे महत्वपूर्ण जो प्रपत्र है, शालावार विश्लेषण प्रपत्र। इस प्रपत्र में शाला के समस्त छात्रों के स्तर की जांच हम केवल एक नजर में कर सकते हैं। अब इसमें बताना चाहेंगे कि जो शालावार विश्लेषण प्रपत्र है वो प्रत्येक कक्षा और प्रत्येक विषय का अलग-अलग बनेगा, जिसे संबंधित विषय शिक्षक तैयार करेंगे। अब शालावार विश्लेषण प्रपत्र संबंधित विषय शिक्षक कैसे तैयार करें, आइए इसे हम शुरू से समझने का प्रयास करते हैं। जैसे कि हमें पता है कि National Achievement Survey के लिए हम अपनी शाला के छात्रों की तैयारी करवा रहे हैं। अब तैयारी करवाने के लिए हमें राज्य शिक्षा केंद्र मध्य प्रदेश भोपाल से अभ्यास टेस्ट पेपर दिए जा रहे हैं। इन्हीं टेस्ट पेपरों के आधार पर हम छात्रों की तैयारी करवा रहे हैं। अब अभ्यास टेस्ट पेपर में यदि हम प्रश्नों को देखें तो प्रत्येक विषय में 10-10 प्रश्न दिए गए हैं, जिनके विकल्प भी दिए गए हैं और इनमें से जो भी सही विकल्प होगा इसका आंसर सबमिट करने के लिए लास्ट में एक पेज दिया गया है, जिस पेज पर छात्र को अपना आंसर सबमिट करना होता है। जैसे हम देख सकते हैं सबसे लास्ट में एक आंसर का पेज दिया गया है, जहां पहले नंबर का जो प्रश्न है इसका जो भी सही आंसर होगा इन चार विकल्पों में से वो विकल्प छात्र को यहाँ पर लिखना होगा। इसी प्रकार कक्षा तीन व पांच में तीनों विषय हिंदी, गणित व पर्यावरण में सभी प्रश्नों के उत्तर छात्रों के द्वारा दे देने के उपरांत इसकी जांच शिक्षकों को करना है और जांच के उपरांत छात्र ने जो आंसर सबमिट किया है इसकी जानकारी विश्लेषण प्रपत्र में दर्ज करना है। आइए हम देखते हैं कि अब विश्लेषण प्रपत्र में कैसे जानकारी हम दर्ज करेंगे। जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, शालावार विश्लेषण प्रपत्र एक एग्जाम्पल के लिए हमारे द्वारा बनाया गया है, जिसमें सबसे पहले सामान्य जानकारियां हमें फिल करना है, जैसे कक्षा, विषय। कक्षा और विषय आप अनिवार्य रूप से इसमें फिल करें, क्योंकि जो विश्लेषण प्रपत्र है वो कक्षावार और विषयवार ही तैयार किया जाएगा। इसके उपरांत सप्ताह, कि किस सप्ताह के अभ्यास की जानकारी छात्रों की आपने इसमें दर्ज किया है वो सप्ताह आपको यहाँ पर फिल करना है। पहला सप्ताह, दूसरा सप्ताह, तीसरा सप्ताह या जो भी सप्ताह हो आपको इसमें दर्ज कर देना है। इसके उपरांत दिनांक से दिनांक तक आपको यहाँ पर दिनांक फिल करना होगा।
अब एक एग्जाम्पल हम लेते हैं, जैसे मानते हैं यहाँ पर कक्षा तीन हिंदी विषय का विश्लेषण प्रपत्र हम तैयार कर रहे हैं और हमारी कक्षा तीन में दस छात्र हैं। तो इस फॉर्मेट में एक एग्जाम्पल के लिए हमने बनाया है, सबसे पहले छात्र का नाम, इसके उपरांत पिता का नाम इसमें लिख देना है। अब इसमें आप देख सकते हैं कि एक से लेकर दस तक यहाँ पर प्रश्न दिए गए हैं और प्रत्येक प्रश्न में तीन ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है सही, दूसरा गलत और तीसरा छोड़ दिया। अब इसे हम समझने का प्रयास करते हैं। जैसे कोई ए छात्र है, किसी का नाम ए है और उसने प्रथम सप्ताह का हिंदी विषय का कक्षा तीन का अभ्यास दिया। अब इसमें जो पहला प्रश्न है, छात्र ने सही किया तो हम सही पर टिक कर देंगे और बाकी के जो दो इसमें बॉक्स दिए गए हैं इसे हम खाली छोड़ देंगे। या फिर छात्र ने पहला प्रश्न गलत किया हो तब हमको गलत पर टिक करना है और पहला और तीसरा बॉक्स खाली छोड़ देना है। और यदि छात्र ने प्रश्न को छोड़ दिया तब हमें तीसरे बॉक्स पर टिक कर देना है और पहला और दूसरा बॉक्स को छोड़ देना है। तो आप देखेंगे कि हमारी कक्षा में दस छात्र थे। अब दस छात्र में जो प्रश्न एक है वो सात छात्रों ने सही किया। अब गलत की बात करें तो यहाँ पर गलत का हम काउंटिंग करते हैं तो एक और दो, अर्थात दो छात्रों ने प्रश्न एक को गलत किया और एक छात्र ऐसा है जिसने प्रश्न एक को छोड़ दिया। इस प्रकार यदि हम तीनों का टोटल करते हैं तो सात, दो, नौ और एक दस, इस प्रकार से तीनों का टोटल दस आ जाएगा। हमारी कुल कक्षा की जो दर संख्या है इसके बराबर तीनों बॉक्सों का टोटल आना चाहिए। अब यदि आपकी शाला में पंद्रह छात्र हों तब आपको पंद्रह छात्रों की इस प्रकार से जानकारी तैयार करना होगा। इसमें प्रत्येक छात्र की इंडिविजुअल जानकारी तैयार होगी कि किस छात्र ने कौन सा प्रश्न सही किया है, कौन सा गलत किया है, कौन सा छोड़ दिया है। जो भी ऑप्शन हो आपको उस ऑप्शन पर टिक करना होगा और लास्ट में उन सभी का टोटल करना होगा। टोटल करने के उपरांत हमें इनका परसेंटेज भी ज्ञात करना है। अब परसेंटेज यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे कुल दस छात्र थे। अब दस छात्रों में से जो पहला प्रश्न है सात छात्रों ने सही किया तो इसका जो परसेंटेज हमारे पास में आ गया सत्तर परसेंट। अब गलत कितने छात्रों ने किया? दो छात्रों ने। जो पहला प्रश्न है वो दो छात्रों ने गलत किया, तो गलत हल करने का जो परसेंटेज है वो 20 प्रतिशत यहाँ पर आ गया। इसी प्रकार एक छात्र ने छोड़ दिया प्रश्न को, तो इसका जो परसेंटेज है वो 10 प्रतिशत आ गया। तो इसी प्रकार हमें समस्त प्रश्नों का परसेंटेज ज्ञात कर लेना है। अब आपके मन में प्रश्न आता होगा कि सर हमने तो यहाँ पर टोटल कर दिया है, लेकिन परसेंटेज क्यों ज्ञात कर रहे हैं? तो इसमें बताना चाहेंगे कि हमें प्रत्येक प्रश्न का विश्लेषण करना है कि कितने प्रतिशत छात्रों ने प्रश्न को सही हल किया है, कितने छात्रों ने गलत किया है और कितने छात्रों ने प्रश्न को छोड़ दिया है। प्रत्येक प्रश्नों का विश्लेषण कर लेने के उपरांत इन प्रश्नों के लर्निंग आउटकम की हमें मैपिंग करना है और मैपिंग करने के उपरांत जिन प्रश्नों में छात्रों का जो परफॉर्मेंस है वो कम है, उनके लिए हमें रणनीति तैयार करना है। जैसे इसमें हम देखेंगे कि प्रश्न क्रमांक एक सत्तर प्रतिशत छात्रों ने सही हल किया, अब इसमें हम देखते हैं कि प्रश्न क्रमांक दो जो है वो साठ प्रतिशत छात्रों ने हल किया, अर्थात यहाँ पर कुछ कमी जरूर है। तो जो प्रश्न दो है इसके लर्निंग आउटकम की हमें मैपिंग करना होगा। अब लर्निंग आउटकम की मैपिंग कैसे करें, इसे हमने पूर्व के वीडियो में देख लिया है और पाठों के साथ मैपिंग करना हमने सीख चुके हैं। अब हम प्रश्नों के साथ में लर्निंग आउटकम की मैपिंग करेंगे। अब एक एग्जाम्पल हम लेते हैं कक्षा तीन हिंदी विषय का। हिंदी विषय में प्रश्न क्रमांक दो हम देखेंगे और इसके लर्निंग आउटकम की मैपिंग करेंगे। अब हम देखते हैं प्रश्न क्रमांक दो कक्षा तीन हिंदी विषय। यहाँ पर हम देखेंगे कि एक पैराग्राफ लिखा हुआ है और इस पैराग्राफ के आधार पर प्रश्न पूछे जा रहे हैं, जिसमें पहला प्रश्न है और दूसरा प्रश्न जो पूछा गया कि बच्चे घर कब गए, अर्थात जो पैराग्राफ ऊपर लिखा हुआ है इसी पैराग्राफ से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो हमें पैराग्राफ किस लर्निंग आउटकम में ऐड होता है वो लर्निंग आउटकम इसमें ऐड करना होगा। साथ ही आप इसमें देख सकते हैं कि जो प्रश्न बैंक राज्य शिक्षा केंद्र से हमें प्राप्त हुई थी उस प्रश्न बैंक में भी लर्निंग आउटकम की मैपिंग की गई है। आप देख पाएंगे कि यहाँ पर प्रश्न क्रमांक लिखे हुए हैं और इन प्रश्न क्रमांक में कौन-कौन से लर्निंग आउटकम ऐड हैं उनके कोड यहाँ पर दिए गए हैं। तो हमें इन लर्निंग आउटकम में से देख लेना है कि कौन सा लर्निंग आउटकम सही है। जैसे आप प्रश्न बैंक में देखेंगे कि लास्ट में भी लर्निंग आउटकम दिए गए हैं। जैसे आप देखेंगे कि यहाँ पर लर्निंग आउटकम कोड दिए गए हैं और जो लर्निंग आउटकम है वो भी यहाँ पर दिए गए हैं। अब जो दूसरा प्रश्न था संभवतः इस लर्निंग आउटकम से ऐड हो सकता है। अलग-अलग तरह की रचनाओं, सामग्री, अखबार, बाल पत्रिका, होर्डिंग आदि को समझकर पढ़ने के बाद उस पर आधारित प्रश्न पूछते हैं। अर्थात आपने देखा कि वहां पर पैराग्राफ लिखा हुआ था और उस पैराग्राफ के आधार पर प्रश्न पूछे जा रहे थे। तो यहाँ पर जो प्रश्न है उसके लर्निंग आउटकम की मैपिंग हम करेंगे एच तीन सौ नौ से। अब इसे हम कैसे लिखते हैं इसे हम देखेंगे। आपने देखा विश्लेषण प्रपत्र, अब हम देखते हैं लर्निंग आउटकम की मैपिंग। इसमें जो दूसरा फॉर्मेट रहेगा वो लर्निंग आउटकम की मैपिंग का होगा। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि प्रश्न क्रमांक दो, इसका जो लर्निंग आउटकम हमने ऐड किया एच तीन सौ नौ और यहाँ पर जो लर्निंग आउटकम है उसे लिख दिया। अब इसके उपरांत जैसे प्रश्न क्रमांक दो में हमारे छात्रों का लो परफॉर्मेंस है, तो इसके लिए हमें क्या रणनीति बनाना है वो रणनीति हमें इसमें लिखना होगा। तो आप अपने स्तर से इस प्रतिफल को छात्रों को प्राप्त करवाने के लिए जो भी रणनीति बनाना चाहें वो बना सकते हैं और उसकी डिटेल इस बॉक्स में फिल कर दें और इस आधार पर अपने छात्रों की तैयारी कराएं और तब तक प्रयास करें जब तक कि छात्र संबंधित लर्निंग आउटकम को प्राप्त ना कर ले। तो इस प्रकार जो अभ्यास टेस्ट पेपर आ रहे हैं उनमें सभी 10 प्रश्नों के विषयवार हमें इसमें लर्निंग आउटकम की मैपिंग कर लेना है और जिसमें लो परफॉर्मेंस है उसमें विशेष रूप से हमें रणनीति बनाना है और उसके लर्निंग आउटकम को छात्र को हमें प्राप्त करवाना है। ये थी विश्लेषण प्रपत्र और लर्निंग आउटकम की मैपिंग के संबंध में एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो पसंद आए तब इसे लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.